दोस्तों, आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर मैं आज आप लोगों को एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ, जो कि बहुत ही सरल है। अगर आप लोग एक से दो बार पढ़ लेंगे तो इससे भी विस्तार करके आप लिख सकते हैं। क्या है क्वेश्चन आज का? तो आज का क्वेश्चन है, भारत के विभिन्न उद्योगों में औद्योगिक परिश्रमों यानी सॉरी श्रमिकों की भर्ती के तरीके की विवेचना कीजिए, सुधार के लिए सुझाव कीजिए, या भारतीय औद्योगिक श्रमिक की भर्ती के विभिन्न तरीकों को आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। तो इसमें से कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप लोगों को जवाब क्या लिखना है। तो देखिए, सबसे पहले इसको जानते हैं कि क्या है। तो उद्योग में भर्ती किस तरह से होगा, बात समझ रहा है? या कोई भी अगर आपको अगर फैक्ट्री खुला हुआ है, आपके पास फैक्ट्री है, तो उद्योग में किस तरह से आप भर्ती करवा सकते हैं, चाहे होता है जैसे आप अगर मालिक है तो आप कहीं और रहेंगे और वहाँ पर आप किसी सीनियर को रख देंगे कि आप यहाँ पर रहिए, वहाँ का सीनियर, बात समझ रहा है, आप तो हो गए पूरा मेन मालिक, तो वहाँ का जो सीनियर होगा उसके हिसाब से क्या होगा, उद्योगों में श्रमिकों की नियुक्ति करना शुरू कर देंगे, भर्ती करना शुरू कर देंगे। अब हो सकता है कि वो अपने फैमिली या अपने रिश्तेदारों को बुला करके ला करके रखते हैं, किसी को क्या करते हैं, किसी से घूस लेकर के रखते हैं। यही सब बात है इसके अंतर्गत जो कि आप डिटेल में लिख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, लिखने के लिए कुछ देखना जरूरी होता है, किताबें बातें तो आप एक दो बार जरूर देखेंगे या पढ़ेंगे। तो देखिए, उद्योग में श्रमिकों की भर्ती का विषय अत्यंत महत्वपूर्ण है। उद्योगों में जिन विधियों एवं संगठन द्वारा श्रमिकों की भर्ती की जाती है उन पर ही उद्योग की सफलता असफलता बहुत बहुत कुछ निर्भर करती है। अगर देखिए, अगर श्रमिक अगर अच्छा रहेगा, मेहनती रहेगा तो क्या होगा, और उसका विकास होगा उद्योग का, नहीं तो क्षति होगा, यही है। तो यदि काम के अनुकूल श्रमिक काम पर नहीं लगाया जाता है तो उत्पादन एवं कार्यकुशलता पर बुरा प्रभाव पड़ता है। अतः भर्ती की पद्धति इस प्रकार की होनी चाहिए जो सेवा योजक तथा श्रमिकों के श्रमिक वर्ग दोनों के लिए ही हितकर हो। भारत में जो विधियां प्रयोग में लाई गई है उनके दोष दिखाई देने पर उनकी मान्यता घटती चली जा रही है और उनके स्थान पर अन्य विधियों का प्रयोग में लाया जा रहा है। भारत में औद्योगिक श्रमिकों की भर्ती करने की प्राय निम्नलिखित विधियां प्रयोग में लाई जाती है, जैसे कि देखिए, मध्यस्थों द्वारा भर्ती। तो मध्यस्थ किसको कहेंगे, तो उसी को जो हम अभी बताए हैं। जब किसी उद्योग में उद्योगपति श्रमिकों को स्वयं प्रत्यक्ष रूप में कार्य पर न लगाकर इस, इस कार्य के लिए किसी मध्यस्थ की सहायता लेता है और किसी श्रमिकों को काम पर लगाने और काम से अलग करने का पूर्ण अधिकार इस मध्यस्थ का ही होता है, तो ऐसी स्थिति, ऐसी विधि को मध्यस्थों द्वारा भर्ती कहा जाता है। इसमें ठेकेदार भी होते हैं, बहुत से होंगे जिसको हम लोग आगे देखेंगे। भारत में संगठित और असंगठित दोनों ही प्रकार के उद्योगों में मध्यस्थों द्वारा श्रमिकों की भर्ती करना मुख्य लक्षण रहा है।
तो मध्यस्थों द्वारा भर्ती के गुण क्या है? तो यद्यपि आधुनिक समय में मध्यस्थों द्वारा भर्ती प्रणाली को अच्छा नहीं समझा जाता है, तथापि इसका आज भी किसी न किसी रूप में प्रचलन है और इसका मुख्य कारण हमारे देश की कुछ विशेष परिस्थितियों में श्रमिकों की मध्यस्थों द्वारा भर्ती के अनेक गुण हैं और इनमें प्रमुख इनमें से प्रमुख ये है। देखिए, मध्यस्थों की श्रमिकों के सीधा संपर्क। देखिए, फायदे भी होंगे, कैसे नहीं फायदे होंगे, क्योंकि इसमें खोजना नहीं पड़ेगा। जैसे कि कोई श्रमिक है, अगर आपके जान पहचान में है, अच्छा है, उसको जानकार है, तो आप सीधे जा कर के ले लेंगे, उसको कहेंगे कि आ जाइए खाली है जगह, ऐसा होता है। तो वहाँ पर फ़ायदेमंद है, परंतु कई स्थिति में घाटे भी होगा। तो हम लोग दोनों बातों को लिखेंगे। साधारण मध्यस्थ का श्रमिकों से सीधा संपर्क होता है, इससे वो श्रमिकों की आदतें, व्यवहार, चरित्र तथा क्षमताओं से पूर्ण परिचित होते हैं, पहले ही से जानते हैं। वह मध्यस्थ श्रमिकों के प्रकार के जमानती भी होते हैं। इससे उद्योग को मुख्यतः दो लाभ होते हैं, आवश्यकता अनुसार श्रमिकों की पूर्ति तथा उद्योग की सुरक्षा। इस प्रकार उद्योगपति मध्यस्थों के कारण एक बहुत बड़े भार से मुक्त हो जाता है, ये टेंशन खत्म हो जाता है कि इसको उद्योगपति के लिए। आवश्यकता अनुसार श्रम शक्ति का मिलना। भारत में औद्योगिकरण की प्रारंभिक अवस्था में श्रमिकों का अभाव था, आज भी अनेक उद्योगों में इनकी कमी है। इस स्थिति में मध्यस्थों द्वारा श्रमिकों की भर्ती प्रणाली अत्यंत उपयोगी रही है, इसलिए कभी-कभी सरकार को भी मध्यस्थों का सहारा लेना पड़ता है। बहुत सभी को अब, अब जो है सभी को सहारा लेना पड़ता है, इसलिए मध्यस्थों की, क्योंकि वो खुद अगर जाएंगे तो बहुत खर्चा हो जाएंगे, क्या लाएंगे ना लाएंगे, किसको वो पहचानते हैं नहीं पहचानते, इसलिए मध्यस्थ का होना जरूरी होता है। इसलिए आप भी देखे होंगे कि गांव घर में चाहे कहीं भी कोई भी कार्य करवाना अगर मध्यस्थ होता है, कहने का मतलब वो घूस ले या कैसे हो, जान पहचान के तो होते हैं ना, तो उससे के द्वारा काम आपका आसानी से हो जाएगा, परंतु आप स्वयं जाएंगे तो लेट होता है। बात समझ रहे हैं ना? तो वही बात यहाँ भी है। तो औद्योगिक शांति में सहायक मध्यस्थों का श्रमिकों पर व्यापक प्रभाव होता है, इसलिए उनके लिए श्रमिकों की मजदूरी वितरण, छुट्टियां का अवकाश तथा कार्य विभाजन आदि को संपन्न करना सरल होता है। इसमें श्रमिकों में विरोध की भावना पैदा नहीं होगी, फलस्वरूप औद्योगिक शांति को बढ़ावा मिलता है। मध्यस्थों द्वारा भर्ती प्रणाली के दोष अब देखेंगे तो इस प्रणाली के प्रमुख दोष व हानियां निम्न प्रकार है। महंगी भर्ती प्रणाली, मध्यस्थों द्वारा भर्ती में श्रमिकों की पूर्ति गाँवों में से होती है, इसलिए श्रम को एकत्र करने के लिए मध्यस्थों को दूर दूर गाँवों में जाना पड़ता है। जैसे कि आप ही अगर है मध्यस्थ तो क्या करेंगे कि हाँ सर मेरे पास तो है मजदूर पर गांव में है, तो उसी बहाने से आप भी आ जाएंगे, गांव में घूमेंगे, उसका भी खर्चा लेंगे और उसको ले जाने का भी खर्चा लेंगे। तो इस तरह से श्रमिकों को लाने के लिए उद्योगपति को मध्यस्थों को अग्रिम धन भी देना पड़ता है। इस समस्त व्यय को मालिक को वहन करना पड़ता है, इससे उद्योग को आर्थिक हानि होती है। उत्पादन में कमी, मध्यस्थों द्वारा भर्ती प्रणाली में पक्षपात तथा भ्रष्ट आचरणों का बोलबाला होता है। इससे योग्य श्रमिकों के स्थान पर अयोग्य व्यक्तियों को नौकरी में रख लिया जाता है। इनमें अधिकतर श्रमिक मध्यस्थों के रिश्तेदार संबंधी या उनके जान पहचान के लोग होते हैं अथवा ये वे श्रमिक होते हैं जो मध्यस्थों को घूस आदि देकर नौकरी पाने में सफल हो जाते हैं। फलतः उद्योग में श्रमिकों की भर्ती में रिश्वत तथा सिफारिश का बोलबाला होता है। इससे उपयुक्त कार्य के लिए योग्य श्रमिकों की भर्ती नहीं हो पाती है। कुशल श्रमिकों की भर्ती की उपेक्षा हो जाती है। अब देखिए, जिसके पास निपुण है कोई कार्य में, परंतु वो उससे कांटेक्ट नहीं है, तो क्या हो पाता है वहाँ पर? वो जो कुशल व्यक्ति है जो उस कार्य में निपुण है वो नहीं जा पाता है, कोई किसी और को ले जा पाता है। तो वो क्या है कि उसमें कुशल श्रमिकों की भर्ती की उपेक्षा हो रहा है। तो उद्योग में कुशल श्रमिकों के स्थान पर कुशल श्रमिकों की भर्ती हो जाती है। कुशल श्रमिकों के स्थान पर अकुशल श्रमिकों की भर्ती हो जाती है, क्योंकि भर्ती के समय श्रमिक की कुशलता की ओर कोई ध्यान नहीं दिया जाता है, बल्कि ऐसे श्रमिकों का ही काम पर रखा जाता है जो जॉब कर को जॉब जॉब का जॉबर को क्या है अधिक से अधिक रिश्वत देने को तैयार रहता है। इस प्रकार उद्योग की उत्पत्ति क्षमता घट जाती है और उत्पादन लागत में वृद्धि हो जाती है। अनैतिकता क्या है? तो मध्य यह मध्यस्थ साधारण विवाहित श्रमिकों को लाने का ही अधिक प्रयत्न करते हैं, जिसमें उनकी स्त्रियाँ तथा बच्चों को भी काम पर लगाया जा सके। इस प्रकार स्त्रियाँ एवं बच्चों को काम का प्रलोभन दे कर से दे करके ये उनके अनैतिक संबंध बनाने में, में सफल हो जाते हैं। यह नैतिकता बढ़ती ही जाती है और गंभीर रूप धारण कर लेती है। ये तो समस्या चलता ही रहता है। तो इसलिए मिल के द्वार पर सीधी भर्ती। आप दूसरा पॉइंट हम लोग देखेंगे कि सीधे भर्ती करेंगे कहाँ पर, जहाँ पर उद्योग है। तो सीधी भर्ती से तात्पर्य उद्योग में प्रत्यक्ष रूप से भर्ती करना है। उसके अंतर्गत मध्यस्थों में किसी भी प्रकार की सहायता नहीं ली जाती है और न ही उनको ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर श्रमिकों की तलाश करनी पड़ती है, बल्कि कारखानों के द्वार पर ही रिक्त स्थानों की सूचना टाँग दी जाती है और भर्ती के लिए एक निश्चित निश्चित तिथि निर्धारित कर दी जाती है। उस दिन श्रमिक कारखाने के द्वार पर आकर उपस्थित हो जाते हैं और मिल का जनरल मैनेजर तथा अथवा सुपरिटेंडेंट द्वारा पर द्वार पर उपस्थित होकर आवश्यकता अनुसार श्रमिकों की भर्ती कर लेता है। इस समय उत्तर प्रदेश, पंजाब, मुंबई, मद्रास तथा पश्चिम बंगाल में यह प्रणाली बहुत अधिक प्रचलित है। बम्बई की पचास प्रतिशत सूती मिलों में बाटा शू कंपनी, कलकत्ता, विशाखापट्टनम की सिंधिया शिपयार्ड में, बंगाल की जूट मिलों तथा कानपुर की अनेक मिलों में श्रम अधिकारी द्वारा प्रत्यक्ष भर्ती करने की पद्धति प्रचलित है।
अब तीसरा पॉइंट देखते हैं, ठेके के आधार पर भर्ती। तो भारत के अधिकांश उद्योगों में श्रमिकों की भर्ती ठेकेदारों द्वारा करने की प्रथा है। जब कोई कार्य ठेकेदार को ठेके पर करने के लिए दिया जाता है तो श्रमिकों की भर्ती से उद्योगपति का कोई संबंध नहीं होता है, बल्कि ठेकेदार स्वयं आवश्यकता अनुसार श्रमिकों को काम पर लगा देता है और इच्छानुसार ही उन्हें पारिश्रमिक देता है। उद्योगपति तो काम के पूरा हो जाने पर ठेकेदार को निश्चित धनराशि दे देता है, जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे। भारत के अन्य साधन, सॉरी, भर्ती के अन्य साधन, उक्त विधियों के अतिरिक्त भर्ती के कुछ अन्य विधियां को भी अपनाया गया है जो निम्नलिखित है। सेवा योजकों तथा श्रम संघों द्वारा। तो देखिए श्रम का संघ द्वारा, संगठन द्वारा और सेवा योजक यानी कि जो उद्योगपति है उसके द्वारा। इस विधि के अनुसार रिक्त स्थानों की सूचना श्रम संघों को दे दी जाती है और संघों के पास बेकार व्यक्तियों की सूची होती है तथा वे आवश्यकता अनुसार बेकार श्रमिकों के नाम मिल मालिक के पास भेज देते हैं। इसके पश्चात सेवा, सेवा योजकों श्रम संघों द्वारा भेजे गए नामों से अपनी इच्छानुसार श्रमिकों को छांट लेता है और इस प्रकार से यह विधि श्रमिक और सेवा योजकों दोनों के लिए उपयोगी होता है। ये एक संघ है, ठीक है ना, संगठन द्वारा है कि संगठन बना के रखे हुए है कि हम दस मतलब कि मजदूर है और मेरा एक संगठन चलता है या सौ हज़ार और इसमें से आप ले जा सकते हैं। तो आपको सौ को ले जाना है, उसमें से छांट करके वो अपना कार्य के अनुसार रख लेंगे। क्लियर। तो श्रम अधिकारियों द्वारा भर्ती, कुछ उद्योगों में श्रमिकों की भर्ती श्रम अधिकारियों द्वारा की जाती है। ये अधिकारी गांवों में जाकर बेकार श्रमिकों से संबंध स्थापित करके उनको कारखाने में ले आते हैं। यह विधि अधिक सफल नहीं हो सकी क्योंकि अधिकारीगण श्रमिकों के लिए अपरिचित व्यक्ति होने के कारण यह विश्वास पैदा नहीं कर पाते हैं जो स्थानीय व्यक्ति कर सकते हैं। श्रमिकों के संबंधियों की नियुक्ति, अनेक व्यवसायों में सेवा योजकों द्वारा रिक्त स्थानों पर फैक्ट्री में काम करने वाले श्रमिकों के पुत्र संबंधी तथा उनके मित्रों को ही रखा जाता है तथा अन्य श्रमिकों को काम पर नहीं लगाया जाता है। इसका कारण यह है कि ऐसे व्यक्ति शीघ्र ही कारखाने के अनुशंसा अनुशासन अनुशासन के अभ्यक्त अभ्यस्त तथा प्रबंधकों के विशाख पा, विश्वास पात्र सिद्ध होते हैं। यानी कि उससे तो जान पहचान होता ही है, तो सारा क्लियर हो जाता है वहीं पर। रोजगार के दफ्तरों द्वारा भर्ती, भर्ती की उपयुक्त सभी प्रणाली दोषपूर्ण है तथा उनमें सुधार की बहुत आवश्यकता है। वैज्ञानिक वैज्ञानिक आधार पर श्रमिकों की भर्ती करने की सर्वश्रेष्ठ विधि रोजगार विनिमय केंद्र अथवा रोजगार के दफ्तर है। यह एक ऐसा कार्यालय है जिसकी स्थापना रोजगार की तलाश करने वाले श्रमिकों को है। श्रमिकों की तलाश करने वाले सेवायोजकों के मिलने के लिए की गई है। दूसरे शब्दों में रोजगार दफ्तर श्रम की मांग व पूर्ति में संपर्क स्थापित करते हैं। इस समय जबकि भारत में बेकारी की आकार में दिन प्रतिदिन वृद्धि होती जा रही है, बेकारी के समाधान में रोजगार के दफ्तर ही अधिक सहायक सिद्ध हो सकते हैं। तो इस तरह से आप लोगों ने देखा कि किस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, उद्योग में भर्ती ले सकते हैं और दे सकते हैं, इसके बारे में जानकारी लिए, उसमें के दोष भी देखे और उसका लाभ भी देखे। तो आप लोग इसको आसानी से लिख देंगे, ये मैं आशा करता हूँ। और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। तो फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग अच्छे से देखते रहेंगे ताकि एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.